कर्क राशि वालों, नमस्कार दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे इस YouTube channel पर। दोस्तों आप सभी को बता दें, मुंह पर ताला लगाना पड़ेगा, कहीं पर भी ढिंढोरा मत पीटना। आज के इस वीडियो में जो बात आप सभी को बताने वाले हैं, किसी के कानों कान खबर नहीं होना चाहिए। जी हां दोस्तों, अब समय और ग्रह गोचर सब कुछ अपना जलवा दिखाने वाले हैं। दोस्तों सुनने में यह बात आपको भले ही अजीब लगे, लेकिन वास्तव में यह आप सभी के जीवन में चार चांद लगा देंगे। अब आप सभी के सामने वह व्यक्ति झुकाने वाला है जो हमेशा आपको नीचे दिखते थे, जो हमेशा आपको बुरा कहते थे, और इसके पीछे की सच्चाई सुनकर आपकी भी होश उड़ जाएंगे। दोस्तों इस वीडियो में आपको सभी जानकारी विस्तार से बताने वाले और आज शाम के पांच बजकर तीस मिनट के बाद आप सभी के जीवन में कौन-कौन से बड़े परिवर्तन होंगे, इसकी भी बारे में हम आपको विस्तार से बताएंगे। खुशखबरी सुनकर आप खुशी से पागल हो जाओगे, इस बात की गारंटी देते हैं। बस आप वीडियो को अंत तक देखिएगा। वीडियो शुरू करने से पहले जितने भी माता रानी के सच्चे भक्त हैं, प्यार भक्त हैं, सर्वप्रथम वीडियो को एक प्यारा सा लाइक जरूर कीजिएगा और नीचे दिए गए कमेंट बॉक्स में सच्चे मन सच्चे हृदय भाव से जय माता दी तीन बार लिख दीजिएगा। माता रानी का सीधा आशीर्वाद और प्यार आप सभी को प्राप्त होगा, आपके पूरे परिवार को प्राप्त होगा। दोस्तों जानकारी के लिए आप सभी को बता दें, आप सभी के जीवन में एक देवी प्रसन्न हो चुकी है और इस देवी के कारण आपके जीवन में हर एक खुशी आने वाली है। चाहे दुश्मन हो, दुश्मन भी आपके सामने झुकने वाला है। एक व्यक्ति है जो यह समय आपके पैरों पर झुकने के लिए मजबूर हो जाएगा। आपने वह कहावत तो सुनी ही होगी, आएगा ऊंट पहाड़ के नीचे। समय कभी भी एक जैसा नहीं रहता, यह बदलता रहता है। कभी खुशियां आती हैं तो कभी कठिनाइयां, लेकिन हर मुश्किल के साथ उससे बाहर निकलने का रास्ता भी दिखाई देता है। इस व्यक्ति के आपके सामने झुकने का कारण आपकी अद्वितीय शक्ति है। वह शक्ति जो आपके भीतर छिपी थी, जिसे लोग नजरअंदाज कर देते थे, खासकर आपके अपने रिश्तेदार और करीबी। अक्सर परिवार और समाज में प्रतिस्पर्धा की भावना होती है और आप भी उसी प्रतिस्पर्धा का हिस्सा बने। लोग आपसे बराबरी करना चाहते थे, लेकिन आपकी असाधारण के कारण वे कभी सफल नहीं हो सके। आपके अपने लोग ही आपकी प्रगति से ईर्ष्या करते रहे। आपकी तारीफ सुनते ही उनके मन में जलन की भावना जाग उठती। लेकिन अब स्थिति बदल गई है। वह व्यक्ति जिसने कभी आपको अकेला छोड़ दिया था और आपकी मुश्किलों में आपका साथ नहीं दिया, अब खुद आपके सामने हाथ जोड़कर खड़ा होगा। उसने समाज के सामने आपको झूठा साबित करने की कोशिश की थी, आपकी असफलता की भविष्यवाणी की थी, लेकिन आज वही व्यक्ति आपकी सफलता के सामने झुकने को मजबूर है। आपने अपनी मेहनत और समर्पण से वह सब कुछ हासिल किया है जो शायद किसी ने सोचा भी नहीं था।
ऐसे लोग जो कभी आपकी काबिलियत पर सवाल उठाते थे, आज आपकी कामयाबी देखकर हैरान हैं। वह व्यक्ति जो आपके खिलाफ षड्यंत्र रच रहा था, अब आपको झुककर सलाम करेगा। यह आपकी मेहनत, समर्पण और शक्ति का परिणाम है। तो जब यह व्यक्ति आपके सामने आएगा, दो बातें हमेशा याद रखें। पहली, उसकी माफी को स्वीकार करें, लेकिन उसकी नीयत पर नजर बनाए रखें। और दूसरी, कभी अपनी सफलता का घमंड न करें, क्योंकि यही आपकी असली ताकत है। खाटू वाले बाबा श्याम की कृपा से आपके जीवन में भी ऐसे पल आएंगे जब आपके विरोधी भी आपके आगे झुकने को मजबूर हो जाएंगे। आने वाले 24 से 48 घंटों के भीतर आपकी एक बड़ी मनोकामना पूरी होने वाली है। आपने बिल्कुल सही सुना। इसलिए इस खुशी के मौके पर आपको खुद को मजबूत बनाए रखना है और किसी भी तरह के हारे हुए लोगों का सहारा नहीं लेना है। अब बात करते हैं उन व्यक्तियों की जो आपके सामने हाथ जोड़कर आने वाले हैं। यह लोग वही हैं जिन्होंने कभी आपको आपके बुरे समय में अकेला छोड़ दिया था। पहला व्यक्ति आपका कोई खास दोस्त हो सकता है जिसे आपने हमेशा अपना समझा था, लेकिन जब आपके जीवन में कठिनाइयां आई, खासकर पैसों की तंगी, तब इस दोस्त ने आपकी असली स्थिति को नजरअंदाज किया। वह व्यक्ति जो कभी आपके साथ दिखता था, वास्तव में आपके पैसों के लिए आपके साथ था। जब आपके पास पैसे नहीं रहे, वह आपसे दूरी बनाने लगा और किसी और का सहारा लेने चला गया। यह स्थिति शायद आपको बुरी लगे, लेकिन यह सच्चाई है। यह व्यक्ति अब अपनी गलतियों का एहसास करते हुए आपके सामने झुकेगा, लेकिन आपको सतर्क रहना है और इस व्यक्ति पर दोबारा विश्वास नहीं करना है। आप उस पर फिर से भरोसा नहीं कर सकते, क्योंकि वह केवल पैसों का भूखा है, सच्चे रिश्ते का नहीं। अब दूसरे व्यक्ति की बात करें तो यह आपके ही परिवार का कोई सदस्य हो सकता है जो आपके खिलाफ षड्यंत्र रच रहा था। इस व्यक्ति ने समाज में आपको बदनाम करने का हर संभव प्रयास किया, आपके बारे में झूठी बातें फैलाई और आपकी सफलता को तुच्छ साबित करने की कोशिश की। हो सकता है यह व्यक्ति आपसे उम्र में बड़ा हो और आपके परिवार में किसी वरिष्ठ सदस्य की तरह हो। इसके बावजूद वह आपकी तरक्की से जलता है, क्योंकि उसकी संतान या वह खुद आपकी तरह सफल नहीं हो सका। अब यह व्यक्ति भी आपकी सफलता को देखकर आपके सामने हाथ जोड़ने आ सकता है, लेकिन आपको याद रखना चाहिए कि ऐसे लोग जो पहले आपको नीचा दिखाने की कोशिश कर चुके हैं, उनका साथ कभी नहीं देना चाहिए। यह समय आपको खुद को मजबूत रखने का है। उन लोगों से सावधान रहें जो पहले आपके साथ थे, लेकिन अब अपने फायदे के लिए वापस आना चाहते हैं। आपसे केवल मीठी मीठी बातें करके आपकी भावनाओं से खेलने की कोशिश करेंगे, लेकिन आपको उनकी बातों में नहीं आना है। यही आपकी असली ताकत होगी। इसलिए ऐसे धोखेबाज लोगों से दूरी बनाए रखें और अपनी कामयाबी पर गर्व करें।
अब वक्त है अपनी जिंदगी को बेहतर बनाने का, ना कि उन लोगों को वापस अपने जीवन में जगह देने का जिन्होंने आपको मुश्किल वक्त में छोड़ दिया था। अगले 24 घंटे से 48 घंटों के भीतर आपकी एक बड़ी मनोकामना पूरी होने वाली है। यह समय आपके जीवन में महत्वपूर्ण परिवर्तन लेकर आएगा और आपको कुछ सावधानियों को अपनाने की भी आवश्यकता है। आइए जानते हैं कि इस समय में किन क्षेत्रों में आपको ध्यान देने की जरूरत है। इस समय आपका ध्यान धार्मिक कार्यों और सेवा में अधिक रहेगा। आप अपने धन का कुछ हिस्सा दान में लगाने का विचार कर सकते हैं। अगर आप किसी यात्रा की योजना बना रहे हैं तो घर से निकलने से पहले अपने सामान की अच्छे से जांच कर ले, ताकि कोई महत्वपूर्ण वस्तु पीछे ना छूट जाए। आपको माता-पिता का पूरा समर्थन मिलेगा, जिससे आपके आत्मविश्वास में वृद्धि होगी और आप जीवन में आगे बढ़ेंगे। इस दौरान अपनी वाणी में मिठास और व्यवहार में सौम्यता बनाए रखें, क्योंकि आपकी अच्छी वाणी और आचरण लोगों के दिलों को जीतने का काम करेगा। आप अपने प्रियजनों के साथ कुछ महत्वपूर्ण चर्चाओं में शामिल हो सकते हैं, जो आपके संबंधों को और मजबूत बनाएंगी। जीवन साथी का भी आपको भरपूर सहयोग मिलेगा। अगर किसी भी समस्या का सामना कर रहे हैं तो आप दोनों मिलकर उसे हल करने में सक्षम होंगे। यह समय आपके रिश्ते को नई ऊंचाइयों पर ले जाएगा। अगर आप नौकरी पेशा हैं तो इस समय आपको अपने कार्यक्षेत्र में बेहतरीन प्रदर्शन करना होगा। कुछ नए लोगों से मुलाकात हो सकती है और यह मुलाकात आपके करियर के लिए फायदेमंद हो सकती है। यदि आप सरकारी नौकरी में हैं तो इस समय प्रमोशन मिलने की संभावना भी है। आपको अपने काम के प्रति पूरी तरह समर्पित रहना चाहिए और जिम्मेदारियों को ईमानदारी से निभाना होगा। आपके बॉस आपके काम से प्रभावित होंगे और आपकी तारीफ भी करेंगे। धन के मामलों में आपको थोड़ा सावधान रहने की आवश्यकता है। जो लोग शेयर बाजार या सट्टेबाजी में निवेश करते हैं उनके लिए यह समय फायदेमंद साबित हो सकता है और आपको अचानक धन लाभ भी हो सकता है। हालांकि इस दौरान आपके खर्चों में भी वृद्धि हो सकती है, जिससे कुछ समय के लिए धन की कमी महसूस हो सकती है। इसलिए आपको अपने बजट को संभाल कर चलने की सलाह दी जाती है। स्वास्थ्य के प्रति भी सतर्क रहे और अपने ऊपर ध्यान दें। जो काम आपको सुकून देता है वही करें, जिससे आपके मन को शांति मिलेगी। अपने शारीरिक और मानसिक स्वास्थ्य का ख्याल रखना बहुत जरूरी है। इस समय आपका प्रेम जीवन भी बेहतरीन रहेगा। आपके और आपके लव पार्टनर के बीच बेहतर तालमेल बनेगा, जिससे आप दोनों के रिश्ते और मजबूत होंगे। भले ही आप दोनों एक दूसरे से दूर हो, लेकिन आपके बीच का प्यार और गहरा होता जाएगा। आप अपने लव पार्टनर के साथ बातचीत में अच्छा समय बिताएंगे, जिससे आपका मन प्रसन्न रहेगा। हालांकि कि अपने प्रेम जीवन की बातें किसी बाहरी व्यक्ति से साझा करने से बचे, क्योंकि इससे आपको धोखा मिल सकता है।
आपकी जिंदगी में बहुत बड़ी घटना घटने वाली है, जिससे आपको इतना धन मिलेगा कि आप सोच भी नहीं सकते। यह भविष्यवाणी बिल्कुल सही है और अगर गलत निकली तो मैं अपनी दाढ़ी और बाल कटवा दूंगा। आज दोपहर के बाद से आपका भाग्य बदलने वाला है। जो आर्थिक तंगी और कर्ज आपकी जिंदगी में है वह जल्द ही खत्म हो जाएगा। हमने आपकी कुंडली और पंचांग का विश्लेषण किया है और यह स्पष्ट हुआ है कि अब आपकी जिंदगी में पैसों की सबसे ज्यादा जरूरत है। लेकिन चिंता मत कीजिए, अब आपकी मेहनत का फल मिलने वाला है। आपको सिर्फ थोड़ा सा सब्र करना होगा। अगर आप चाहते हैं कि यह शुभ समय आपके जीवन में आए तो आपको कुछ उपाय करने होंगे। हम आपको सरल और प्रभावी उपाय बताएंगे जिनका पालन करना आसान है। इन उपायों से आपकी जिंदगी बदल जाएगी और आपके सपने साकार होंगे। भगवान महादेव का आशीर्वाद आपके साथ है। सभी ग्रह और नक्षत्र मिलकर एक शुभ योग का निर्माण कर रहे हैं जो आपकी समस्याओं का अंत करेगा। अगर आप इस मौके को नहीं चूकना चाहते तो हमारे निर्देशों का पालन करें और अपनी किस्मत को बदलें। यह समय अब आपके लिए सफलता और समृद्धि लेकर आएगा। बस थोड़ा सा विश्वास और धैर्य रखें और जल्द ही आपकी आर्थिक तंगी दूर हो जाएगी। जब आप जिस क्षेत्र में कार्यरत हैं वहां नुकसान उठाना एक सामान्य अनुभव है। ऐसा क्यों होता है? क्योंकि समय सभी के लिए समान नहीं होता। कभी-कभी हमें मुश्किलों का सामना करना पड़ता है। हम सभी मेहनत करते हैं, लेकिन सफलता पाने के लिए मेहनत पर्याप्त नहीं होती। पैसे आते हैं लेकिन टिकते नहीं, और जो लोग पैसे के लिए संघर्ष कर रहे हैं उन्हें अचानक बहुत पैसा मिल सकता है। यह जान ले कि देवी देवता कभी भी किसी इंसान से नाराज नहीं होते, बल्कि वे हमारी परीक्षा लेते हैं। आपके सामने जो आर्थिक समस्याएं हैं वे केवल एक परीक्षा हैं। यदि आप इस परीक्षा में सफल हो जाते हैं तो आपकी जिंदगी बदल जाएगी। समस्याएं जीवन में हमेशा रहेंगी, लेकिन उनका स्तर ऊपर नीचे होता रहेगा। आने वाले समय में आपकी आर्थिक समस्याएं कम हो जाएंगी और आपको भरपूर धन मिलेगा। आपसे निवेदन है कि आज के इस ज्योतिष कार्यक्रम को न चूक और इसे शुरू से अंत तक ध्यान से देखें। यह आपके जीवन में सकारात्मक बदलाव लाने की क्षमता रखता है। अगर आपके घर में आर्थिक तंगी रहती है या मेहनत करने के बावजूद धन का सही उपयोग नहीं हो पा रहा है, तो यह आपकी दिनचर्या में कुछ बुरी आदतों के कारण हो सकता है। यह बुरी आदतें लक्ष्मी माता को नाराज कर देती हैं, जिससे धन संबंधी समस्याएं बढ़ जाती हैं। तो आइए जानते हैं कि कौन सी बुरी आदतें लक्ष्मी माता को नाराज कर सकती हैं। मान्यता है कि जो लोग सुबह देर तक सोते हैं, लक्ष्मी माता उनसे नाराज हो जाती हैं। इसलिए सुबह जल्दी उठने की कोशिश करें और स्नान के बाद पूजा करें।
लक्ष्मी माता ऐसे घरों में नहीं रहती जहां सफाई का ध्यान नहीं रखा जाता। घर की सफाई पर ध्यान दें और रात के खाने के बाद बर्तनों को तुरंत साफ करें। आर्थिक तंगी दूर करने के लिए रोजाना कनक धारा स्त्रोत का पाठ करें, इससे धन लाभ के अवसर मिलते हैं। तुलसी के पौधे पर रोजाना जल चढ़ाएं और उसके नीचे दीपक जलाएं, इससे धन की समस्या नहीं होगी। रुके हुए धन को वापस पाने के लिए रोजाना सूर्य देव को जल और गुड़हल का फूल अर्पित करें, इससे धन लाभ के कई अवसर मिलेंगे। इन उपायों को अपनाने से आपकी समस्याएं कम होंगी और आप धीरे धीरे सफल हो जाएंगे। समय बहुत कम है, इसलिए अपने भाग्य को बदलने का यह अवसर ना छोड़ें। यह उपाय एक बार जरूर करें, क्योंकि विधाता आपके भाग्य को पल भर में बदल सकता है। आपसे निवेदन है कि इस ज्योतिष कार्यक्रम को अंत तक देखें और जो भी बातें बताई जा रही हैं उन पर ध्यान दें, यह आपके हित में है। एक बात को समझना बहुत जरूरी है कि चाहे समय कैसा भी हो, खर्च कभी भी नहीं रुकते। इसीलिए अगर आप पैसे बचाना चाहते हैं तो आपको बचत की आदत डालनी होगी। हालांकि हर किसी की शिकायत रहती है कि खर्च कम नहीं होते, जिससे पैसे ठहरते नहीं, लेकिन ऐसे कई तरीके हैं जिनसे आप आसानी से पैसे बचा सकते हैं। बस उन पर अमल करने की जरूरत है। आज हम आपको पैसे बचाने के कुछ खास टिप्स देंगे जिनसे आप जरूरी खर्चों के बाद पैसे बचा सकते हैं और फालतू खर्चों पर नियंत्रण पा सकते हैं। सबसे पहले आपको फालतू खर्चों से बचना होगा। इसके लिए हर महीने अपने खर्चों की एक लिस्ट बनाएं और बेकार के खर्चों की पहचान करें। इसके साथ ही जरूरी खर्चों को भी सीमित करें। मनोरंजन के खर्चों पर भी ध्यान दें। आजकल लोग इंटरनेट ओटीटी प्लेटफॉर्म सब्सक्रिप्शन और मोबाइल रिचार्ज पर बहुत पैसा खर्च करते हैं। अगर आप 3 ओटीटी प्लेटफॉर्म के सब्सक्रिप्शन लेते हैं तो एक ही पर टिकें। इसके अलावा जीवन शैली से जुड़े खर्चों पर भी लगाम लगाएं। बाहर खाना खाने का शौक बढ़ रहा है, लेकिन इसे महीने में 1 या 2 बार तक सीमित करें। बचत करने के लिए यह भी जरूरी है कि आपकी की कमाई में वृद्धि हो। केवल एक आमदनी का स्रोत होना पर्याप्त नहीं है, इसलिए साइड इनकम के लिए कुछ अन्य काम भी करें। इन सभी बातों का ध्यान रखें, यह आपके लिए बहुत फायदेमंद साबित होंगी। अब हम आपको बताएंगे कि आपको कौन-कौन सी खुशखबरी मिलेगी और पैसे कैसे कमाएंगे। इस महत्वपूर्ण ज्योतिष कार्यक्रम में अंत तक बने रहे, इसे मिस मत करें। यदि आप भगवान श्री कृष्ण का आशीर्वाद चाहते हैं तो पहले ज्योतिष कार्यक्रम को लाइक करें और फिर कमेंट बॉक्स में जय मां लक्ष्मी जय श्री कृष्ण राधे राधे लिखें। इससे आपके सभी कार्य सफल होंगे और आप माता महालक्ष्मी और राधे कृष्ण का आशीर्वाद प्राप्त करेंगे। अब आइए जानें कि आज का राशिफल क्या कहता है। आज कई गतिविधियों में भागीदारी रहेगी जिससे आप रिलैक्स महसूस करेंगे।
घर के रखरखाव में भी समय बिताने का मौका मिलेगा। अविवाहित को खुशखबरी मिल सकती है, लेकिन किसी नजदीकी रिश्तेदार के वैवाहिक संबंध में चिंता हो सकती है। अपने गुस्से और कटुवाणी पर नियंत्रण रखें। युवाओं को अपने करियर पर ध्यान केंद्रित करना चाहिए। व्यवसाय में मार्केटिंग से जुड़े कार्य आपकी मेहनत से अच्छे नतीजे देंगे। नए काम की शुरुआत से पहले अच्छे से सोच विचार करें। आपकी आमदनी सामान्य रहेगी और ऑफिस में सहकर्मियों के साथ सामंजस्य बनाए रखें। जीवन साथी के साथ किसी महत्वपूर्ण विषय पर चर्चा हो सकती है और घर में अनुशासन बना रहेगा। प्रेम संबंधों में नजदीकियां बढ़ेंगी। अपनी स्वास्थ्य जांच नियमित करवाएं, विशेषकर ब्लड प्रेशर और डायबिटीज से संबंधित आर्थिक समस्याएं दूर हो सकती हैं, लेकिन अपनी भावनाओं को सही तरीके से व्यक्त ना करने पर तनाव बढ़ सकता है। किसी भी नई जिम्मेदारी को स्वीकार करने से पहले अपने कार्यों को पूरा करना ना भूलें। काम में रुकावटें आ सकती हैं, लेकिन प्रयत्न करते रहे और बदलाव की कोशिश करें। आज हम आपके लिए एक बेहद महत्वपूर्ण और चौंकाने वाली जानकारी लेकर आए हैं। यह जानकारी इतनी खास है कि सुनकर आपके पैरों तले जमीन खिसक सकती है। आज हम आपको बताएंगे कि कौन सा व्यक्ति जो आपके लिए कभी खास था, अब आपके सबसे बड़े दुश्मन के रूप में सामने आ सकता है। इस ज्योतिष कार्यक्रम को अंत तक जरूर देखें, क्योंकि इस जानकारी को जानना आपके जीवन के लिए बहुत जरूरी है। आपको जानकर हैरानी होगी कि जिस व्यक्ति को आपने अपने जीवन में सबसे खास समझा, वही अब आपका सबसे बड़ा दुश्मन बन चुका है। इस व्यक्ति का नाम सुनकर आपको एक जबरदस्त झटका लग सकता है, मानो 440 वोल्ट का करंट लग गया हो। हमें अक्सर ऐसा महसूस होता है कि हमारे करीबी लोग ही हमारे सबसे बड़े खतरे का कारण बन सकते हैं। यह स्थिति तब और भी गंभीर हो जाती है जब हमारा सबसे भरोसेमंद व्यक्ति हमें धोखा देता है। इस ज्योतिष कार्यक्रम में हम आप आपको बताएंगे कि यह व्यक्ति कौन है और कैसे आपको इससे बचना चाहिए। इसके साथ ही हम आपको यह भी बताएंगे कि यह व्यक्ति आपकी जिंदगी को बर्बाद करने की कोशिश कर रहा है और आपको किस तरह से धोखा देने का प्रयास कर रहा है। जैसे ही हमारे करीबी लोग हमें धोखा देते हैं, हमारे विश्वास का आधार हिल जाता है। हमें लगता है कि यदि हमारा सबसे भरोसेमंद व्यक्ति हमें धोखा दे सकता है तो अन्य लोग भी ऐसा कर सकते हैं। इस स्थिति में हम दूसरों पर भरोसा करना मुश्किल मानने लगते हैं। यह स्थिति मानसिक तनाव और अवसाद का कारण बन सकती है। इसलिए इस ज्योतिष कार्यक्रम को ध्यान से देखें ताकि आप जान सकें कि आपको अपने जीवन में किससे सावधान रहना है और किन लोगों से दूरी बनानी चाहिए।
यह ज्योतिष कार्यक्रम छोटी है, लेकिन इसमें जो जानकारी दी गई है वह आपके जीवन के लिए अत्यंत महत्वपूर्ण है। इस व्यक्ति की पहचान करना बहुत जरूरी है ताकि आप उससे दूर रह सके। यह व्यक्ति आपके साथ हमेशा अच्छे व्यवहार करता है और सामने से बहुत प्यारा और सहायक दिखता है, लेकिन यह एकदम से आपके खिलाफ हो सकता है और पीठ पीछे गद्दारी कर सकता है। यह व्यक्ति कभी नहीं चाहता कि आप अपने जीवन में आगे बढ़ें। जब भी आप सफलता की ओर बढ़ते हैं, यह व्यक्ति आपकी प्रगति को रोकने के लिए हर संभव प्रयास करता है। अब समय आ गया है कि आप इस गद्दार व्यक्ति से बचने के उपाय जानें। आपको यह समझना होगा कि वह व्यक्ति आपकी मदद की आड़ में आपकी सफलता को बाधित कर रहा है। ऐसे व्यक्ति से दूर रहना ही आपके लिए सबसे अच्छा होगा। अच्छी बात यह है कि आपको इस गद्दार से बचाने के लिए एक देवी की कृपा आपके साथ है। पिछले पांच सालों से देवी की कृपा आपके जीवन में बनी रही है, जिससे आपका दुश्मन आपके जीवन को बर्बाद नहीं कर पाया। अब देवी आपकी मदद करने के लिए और भी सक्रिय हो गई हैं। आपको 24 घंटे के अंदर एक देवी का दर्शन मिलने वाला है जो आपके जीवन में बहुत बड़ा बदलाव ला सकती है। लेकिन इस देवी के स्वागत में कोई कमी नहीं रहनी चाहिए। देवी की नाराजगी आपके जीवन में अंधेरा और कठिनाई ला सकती है, इसलिए उनकी पूजा और स्वागत में कोई कमी न छोड़े। देवी की पहचान और उनके आने का संकेत जानना बहुत जरूरी है। देवी आपके घर के दरवाजे पर रात 12 बजे एक उल्लू के रूप में आ सकती हैं। उल्लू वहां 5 मिनट तक रहेगा और फिर उड़ जाएगा। इसके बाद एक सफेद गौ माता आपके दरवाजे पर आएगी, जो धन की देवी माता लक्ष्मी का रूप होगी। जब यह गौ माता आपके घर में आएगी तो यह आपको बहुत बड़ी खुशखबरी दे सकती है और आपके जीवन में बड़ा बदलाव कर सकती है। लेकिन इसके लिए जरूरी है कि आपके घर का हर कोना साफ सुथरा हो। घर के आसपास भी कोई गंदगी नहीं होनी चाहिए, वरना देवी नाराज हो सकती हैं। आपको देवी की पूजा के लिए पूरी तैयारी करनी चाहिए। चाहिए घर की सफाई, पूजा की सामग्री और देवी के स्वागत के लिए सभी चीजों की व्यवस्था सही से करें। देवी के स्वागत में किसी भी प्रकार की कमी नहीं रहनी चाहिए। ऐसा करने से आप देवी को प्रसन्न कर सकते हैं और अपनी समस्याओं से मुक्ति पा सकते हैं। तो यह जानकारी आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण है। आपके जीवन में कोई व्यक्ति जो पहले आपका करीबी था, अब आपका दुश्मन बन चुका है। इस ज्योतिष कार्यक्रम में बताई गई जानकारी को ध्यान से समझे और उसके अनुसार कार्रवाई करें। देवी की पूजा और स्वागत को गंभीरता से ले ताकि आपकी जिंदगी में सुख समृद्धि बनी रहे। ज्योतिष कार्यक्रम को पूरा देखें ताकि आप जान सकें कि अपने जीवन में किससे सावधान रहना है और किस तरह से देवी की कृपा को अपने जीवन में शामिल कर सकते हैं।
इस ज्योतिष कार्यक्रम को देखने के बाद आपकी जिंदगी में बड़े सकारात्मक बदलाव आ सकते हैं। आज हम आपके लिए एक बहुत बड़ और गुप्त खबर लेकर आए हैं जो सुनकर आपके पैरों तले जमीन खिसक जाएगी। जी हां, इस खबर के बाद आपके शरीर में थर-थर कांपने की स्थिति उत्पन्न हो सकती है। यह जानकारी आपके जीवन को एक नई दिशा दे सकती है, इसलिए इस ज्योतिष कार्यक्रम को पूरा देखें और समझें कि आखिर क्या है वह महत्वपूर्ण संदेश जो भगवान शनिदेव महाराज ने भेजा है। आपको जानकर दुख होगा कि भगवान शनिदेव महाराज आपसे बहुत अधिक क्रोधित हो चुके हैं। यह क्रोध इसलिए यह है क्योंकि पिछले दो सालों से शनिदेव महाराज आपसे दो महत्वपूर्ण चीजों की मांग कर रहे हैं जिन पर आपने कभी ध्यान नहीं दिया। इस अनदेखी के कारण भगवान शनिदेव महाराज आपसे बहुत नाराज हैं। उन्होंने आपके लिए एक बड़ा अवसर प्रदान किया है जिसे आप अगर सही समय पर स्वीकार नहीं करते तो यह आपके जीवन को बर्बाद कर सकता है। भगवान शनिदेव महाराज ने एक संदेश भेजा है कि वह आपसे क्या चाहते हैं और कौन सी दो चीजें हैं जिनकी मां मां उन्होंने आपसे की है। इस संदेश को समझने के लिए आपको इस ज्योतिष कार्यक्रम को अंत तक देखना होगा। अगर आपने इस मौके को गंवा दिया तो आपके जीवन में बहुत बड़ा अनर्थ हो सकता है और आप जीवन भर खून के आंसू रो सकते हैं। इस ज्योतिष कार्यक्रम में दी गई जानकारी आपके जीवन के लिए अत्यंत महत्वपूर्ण है। यह जानकारी आपके जन्म की राशि और चंद्र राशि के आधार पर आधारित है, जो पूरी तरह से सटीक है। मैंने भगवान शनिदेव के आदेश पर यह जा जानकारी जुटाई है और मैं गारंटी देता हूं कि यदि मेरी एक भी बात गलत निकली तो मैं भविष्यवाणी करना बंद कर दूंगा और अपना सब कुछ आपको दान कर दूंगा। अगले 24 घंटे के भीतर आपके जीवन में एक नया पन्ना खुलने वाला है। इस समय के भीतर आपका जीवन पूरी तरह से बदल सकता है। 24 घंटे के अंदर आपके लिए स्वर्ग का दरवाजा खुलने वाला है और आपकी किस्मत सातवें आसमान पर पहुंचेगी। यह मौका बहुत बड़ा है और आप सालों से जिन चीजों के लिए तड़प रहे थे अब वह सब आपको मिल सकता है। अब सवाल यह है कि भगवान शनिदेव महाराज आपसे कौन सी दो चीजें मांग रहे हैं। इस ज्योतिष कार्यक्रम में हम आपको विस्तार से बताएंगे कि यह दो चीजें कौन सी हैं और क्यों महत्वपूर्ण हैं। आपको इस मौके को हाथ से जाने नहीं देना चाहिए, वरना जीवन भर पछताना पड़ सकता है। आधा अधूरा ज्ञान बहुत खतरनाक हो सकता है। यदि आप ज्योतिष कार्यक्रम को जल्दी जल्दी देखकर पूरा ज्ञान नहीं लेते हैं तो आप सही तरीके से समझ नहीं पाएंगे और आपकी समस्याओं का समाधान नहीं होगा। इससे आपकी परेशानियां बढ़ सकती हैं और जीवन में कोई बदलाव नहीं आएगा। इसलिए ज्योतिष कार्यक्रम को अंत तक देखें और पूरी जानकारी प्राप्त करें।
अगर आप पूरी जानकारी प्राप्त कर लेते हैं और इस ज्योतिष कार्यक्रम में बताई गई बातों को सही से समझते हैं तो आपकी जिंदगी एक झटके में बदल सकती है। यह मौका बार-बार नहीं मिलता है। इस मौके को गंवाना मत, क्योंकि इसके बाद यह अवसर फिर कभी नहीं मिलेगा। आपकी कुंडली में बड़े-बड़े बदलाव हो रहे हैं और एक साथ तीन महत्वपूर्ण योग बन रहे हैं। आपके कुंडली में धन दौलत, गाड़ी, बंगला आदि सभी चीजें बनने वाली हैं। अब आपको हर वह चीज मिलेगी जिसकी आप सालों से मेहनत कर रहे थे। आपकी मेहनत का फल अब मिलने वाला है। अब आपको कलयुग में सभी सुख प्राप्त होंगे। कलयुग में ऐसा चमत्कार पहली बार आपके साथ होने वाला है। यह चमत्कार आपके आस पड़ोस के लोगों को भी हैरान कर देगा। अब आपको हर वह चीज मिलेगी जो आपके लिए आवश्यक है और जीवन में बड़ा बड़ा सरप्राइज मिलेगा। अच्छी खबर यह है कि आपकी मदद के लिए देवी की कृपा भी आपके साथ है। पिछले पांच सालों से देवी की कृपा आपके ऊपर बनी हुई है, जिससे आपका दुश्मन आपके जीवन को बर्बाद नहीं कर पाया है। अब देवी आपको दर्शन देने वाली है और यह आपकी जीवन में बड़े बदलाव ला सकती हैं। देवी की पहचान और आने के संकेत जानना महत्वपूर्ण है। देवी आपके घर के दरवाजे पर रात 12 बजे एक उल्लू के रूप में आ सकती है। उल्लू 5 मिनट तक वहां रहेगा और फिर उड़ जाएगा। इसके बाद एक सफेद गौ माता आपके दरवाजे पर आएगी, जो धन की देवी माता लक्ष्मी का रूप होगी। आपको देवी की पूजा और स्वागत के लिए पूरी तैयारी करनी चाहिए। घर की सफाई, पूजा की सामग्री और देवी के स्वागत के लिए सभी चीजों की व्यवस्था सही से करें। घर का हर कोना साफ सुथरा होना चाहिए, वरना देवी नाराज हो सकती हैं। इस बात का ध्यान रखना। आज का दिन आपके लिए कई मायनों में अनुकूल रहने वाला है। दिन की शुरुआत से ही आपको सकारात्मक ऊर्जा का अनुभव होगा, जो आपके कार्यों को गति प्रदान करेगी। आपके ससुराल पक्ष से आपको धन लाभ होता दिख रहा है, जिससे आपकी आर्थिक स्थिति में सुधार होगा। यह धन किसी पुराने लेन देन, निवेश या उपहार के रूप में आ सकता है, जो आपके लिए लाभकारी साबित होगा। इसके साथ ही आपको अपने परिवार के सदस्यों के साथ अच्छे संबंध बनाए रखने की आवश्यकता होगी, खासकर अपने ससुराल पक्ष के लोगों के साथ। आपके ससुराल पक्ष से आज आपको धन प्राप्ति की संभावना है। यह धन किसी उपहार के रूप में, किसी निवेश से प्राप्त लाभ या अन्य किसी आर्थिक लेन देन से हो सकता है। ससुराल पक्ष से मिले इस धन का उपयोग आप अपने परिवार की भलाई और अपनी व्यक्तिगत जरूरतों को पूरा करने के लिए कर सकते हैं।
यह धन आपके वित्तीय स्थिरता को बढ़ाएगा और आपकी योजनाओं में नई ऊर्जा का संचार करेगा। धन का सही प्रबंधन करना आवश्यक है। यह समय है जब आप अपनी वित्तीय योजनाओं पर ध्यान दें और उन्हें और अधिक मजबूत बनाने की दिशा में काम करें। यदि आपके पास कोई बकाया ऋण है तो आप उसे चुकाने के लिए इस धन का उपयोग कर सकते हैं, जिससे आपके आर्थिक बोझ में कमी आएगी। साथ ही यह धन आपको भविष्य में निवेश करने या अपने सपनों को साकार करने में मदद कर सकता है। आज का दिन आपको अपने जीवन साथी के साथ विशेष बातचीत करने का अवसर देगा। किसी काम को लेकर या किसी पारिवारिक मुद्दे पर आपको जीवन साथी से खुलकर संवाद करना होगा। आपके बीच की यह बातचीत आपके रिश्ते को और मजबूत बनाएगी। जीवन साथी से विचार विमर्श करके आप कई मुद्दों का समाधान आसानी से निकाल सकते हैं। आपके जीवन साथी आप आपके सबसे बड़े सहयोगी और साथी हैं और उनकी सलाह और सहयोग आपके जीवन में बहुत महत्वपूर्ण है। इसलिए किसी भी निर्णय को लेने से पहले उनसे सलाह लेना ना भूलें। इससे न केवल आपके संबंधों में मिठास बढ़ेगी, बल्कि आपके कार्यों में भी सफलता मिलेगी। जीवन साथी के साथ संवाद का महत्व सिर्फ व्यक्तिगत मामलों में ही नहीं, बल्कि पेशेवर और वित्तीय मामलों में भी होता है। यदि आपके जीवन में कोई समस्या चल रही थी तो आज उस समस्या से आपको छुटकारा मिल सकता है। यह समस्या किसी भी प्रकार की हो सकती है, जैसे आर्थिक, पारिवारिक, स्वास्थ्य संबंधी या पेशेवर। आपके द्वारा किए गए प्रयास और आपके सकारात्मक दृष्टिकोण से आप इस समस्या का समाधान पा सकते हैं। यह समय है जब आपको धैर्य और साहस के साथ स्थिति का सामना करना होगा। हर समस्या का समाधान होता है और आपको केवल उसे ढूंढने की आवश्यकता होती है। आपकी सकारात्मक सोच और मेहनत आप इस समस्या से बाहर निकालने में मदद करेगी। आज का दिन आपके लिए इस समस्या का अंत लेकर आ सकता है, जिससे आप राहत महसूस करेंगे और जीवन में आगे बढ़ सकेंगे। आज आप अपने से अधिक औरों के कामों में ध्यान लगाएंगे। यह स्वाभाविक है कि आप दूसरों की मदद करना चाहते हैं और उनके कार्यों में सहयोग देना चाहते हैं, लेकिन आपको यह भी ध्यान रखना होगा कि आपके अपने काम अधूरे ना रह जाए। दूसरों की मदद करना एक अच्छी बात है, लेकिन इसे संतुलित करना भी जरूरी है। आपके पास आज ऐसे कई मौके आएंगे जब आपको अपने कामों के बजाय दूसरों के कार्यों में ध्यान देना होगा। यह आपके व्यक्तिगत और पेशेवर जीवन में हो सकता है। हालांकि यह जरूरी है कि आप अपने कामों को प्राथमिकता दें और उन्हें समय पर पूरा करें। अपनी प्राथमिकताओं को स्पष्ट करें और उसी के अनुसार काम करें, ताकि आपके खुद के कार्य अधूरे ना रह जाएं। आपकी संतान की सेहत में कुछ गिरावट आ सकती है, जिससे आपको चिंता हो सकती है। बच्चों की सेहत माता-पिता के लिए सबसे बड़ी चिंता होती है और आज आपको अपने बच्चों की सेहत पर विशेष ध्यान देने की आवश्यकता है।
किसी भी प्रकार की स्वास्थ्य समस्या को नजरअंदाज न करें और तुरंत चिकित्सक से परामर्श लें। यह समय है जब आपको अपने बच्चों के खान-पान, दिनचर्या और स्वास्थ्य संबंधी आदतों पर ध्यान देना होगा। नियमित चिकित्सकीय जांच और सही समय पर दवाइयों का सेवन उनकी सेहत को बेहतर बनाने में मदद करेगा। साथ ही बच्चों के मानसिक स्वास्थ्य पर भी ध्यान देना जरूरी है। उनकी भावनात्मक स्थिति को समझे और उन्हें मानसिक रूप से भी मजबूत बनाने का प्रयास करें। कार्य क्षेत्र में आज आपके सहकर्मी आपके कामों में पूरा साथ देंगे। यह सहयोग आपके काम की गुणवत्ता को बढ़ाने में मदद करेगा और आपको अपने लक्ष्यों को प्राप्त करने में, में सहायक होगा। टीम वर्क का महत्व आज और भी अधिक होगा और आप अपने सहकर्मियों के साथ मिलकर किसी बड़े प्रोजेक्ट को सफलतापूर्वक पूरा कर सकते हैं। सहकर्मियों का सहयोग प्राप्त करना आपके लिए बेहद महत्वपूर्ण होगा, क्योंकि इससे न केवल आपका काम आसान होगा बल्कि आपको मानसिक रूप से भी शांति मिलेगी। एक अच्छे टीम प्लेयर के रूप में काम करें और अपने सहकर्मियों के साथ अच्छे संबंध बनाए रखें। यह न केवल आपके पेशेवर विकास में मदद करेगा बल्कि आपको एक बेहतर कार्य वातावरण भी प्रदान करेगा। आज आप अपनी संतान के भविष्य को लेकर कोई महत्वपूर्ण निर्णय ले सकते हैं। यह निर्णय उनके शिक्षा, करियर या जीवन से संबंधित हो सकता है। आपको अपनी संतान के भविष्य के बारे में सोच समझकर निर्णय लेना होगा और उनकी इच्छाओं और क्षमताओं का भी ध्यान रखना होगा। यह समय है जब आपको अपने बच्चों के साथ खुलकर बातचीत करनी चाहिए। आज का दिन आपके लिए सुमय रहने वाला है। यह एक ऐसा दिन है जब आपको अपने भीतर की ऊर्जा को पहचानने और उसे सही दिशा में लगाने का अवसर मिलेगा। जीवन में कई बार ऐसे क्षण आते हैं जब हम तेजी में कुछ निर्णय लेते हैं, लेकिन आज आपको इस बात का ध्यान रखना चाहिए कि शीघ्रता और भावुकता में लिए गए निर्णय आपके लिए नुकसानदेह हो सकते हैं। किसी भी निर्णय को लेने से पहले आपको उसके सभी पहलुओं पर विचार करना चाहिए। जब आप किसी महत्वपूर्ण मुद्दे पर विचार कर रहे हो तो शांत मन से सोचें, भावनाओं में बहकर निर्णय लेने से बचें। यह सलाह आपके व्यक्तिगत जीवन के साथ-साथ पेशेवर जीवन में भी लागू होती है। याद रखें, एक स्थिर और संतुलित दृष्टिकोण ही आपको सही दिशा में ले जाएगा। आज आपके भौतिक सुख साधनों में वृद्धि हो सकती है। यह किसी नई वस्तु की खरीद या अपने जीवन स्तर को सुधारने का अवसर हो सकता है। शायद आप किसी नए घर में जाने की योजना बना रहे हो या अपने लिए एक नई कार खरीदने का विचार कर रहे हो। भौतिक सुख साधनों का आपके मानसिक स्वास्थ्य पर भी सकारात्मक प्रभाव पड़ता है। जब आप अपने चारों ओर सुविधाओं से घिरे होते हैं तो आप अधिक खुश और संतुष्ट महसूस करते हैं। हालांकि नौकरी में कुछ चुनौतियां आपके सामने आ सकती हैं। आपके किसी छोटे-मोटे काम में हुई गलती अधिकारियों के सामने आ सकती है। यह आपके लिए एक सीने का अनुभव होगा।
अगर आप अपनी गलतियों को स्वीकार करने की क्षमता रखते हैं तो आप अपने करियर में आगे बढ़ सकते हैं। आपकी कार्यशैली में सुधार लाने का यह एक अच्छा अवसर है। आपके कुछ बेफिजूल खर्चों में बढ़ोतरी हो सकती है। यह आवश्यक है कि आप अपनी वित्तीय स्थिति पर ध्यान दें और अनावश्यक खर्चों पर नियंत्रण रखें। अपनी आय और व्यय की लिस्ट बनाएं और उन खर्चों की पहचान करें जिन्हें आप कम कर सकते हैं। एक स्वस्थ वित्तीय योजना बनाना आपके भविष्य के लिए फायदेमंद होगा। स्वास्थ्य के मामले में यदि आप किसी पैरों से संबंधित समस्या को नजरअंदाज कर रहे हैं तो यह समस्या बढ़ सकती है। आपको अपने स्वास्थ्य के प्रति जागरूक रहना होगा। समय समय पर डॉक्टर से चेकअप कराना जरूरी है। स्वस्थ जीवन शैली अपनाएं जिसमें सही खान-पान, नियमित व्यायाम और मानसिक संतुलन शामिल हो। पैरों की समस्याओं का ध्यान न रखने से आपकी सामान्य दिनचर्या प्रभावित हो सकती है, इसलिए इसका प्राथमिकता से समाधान करें। इस दिन के दौरान मानसिक संतुलन बनाए रखना बेहद जरूरी है। तनाव और चिंता से बचने के लिए ध्यान और योग का अभ्यास करें। यह न केवल आपके मानसिक स्वास्थ्य को बेहतर करेगा, बल्कि आपको अपने दैनिक कार्यों में भी अधिक ऊर्जा देगा। संबंधों में भी सुधार हो सकता है। परिवार और के साथ समय बिताने का अवसर मिले। अपने करीबियों के साथ बातचीत करें और अपने विचार साझा करें। एक अच्छे संबंध के लिए खुला संवाद जरूरी है। यह न केवल आपके मानसिक स्वास्थ्य के लिए फायदेमंद होगा, बल्कि आपके संबंधों को भी मजबूत करेगा। इस दिन की सकारात्मक ऊर्जा का उपयोग करें और अपने भविष्य की योजनाओं पर ध्यान केंद्रित करें। नए लक्ष्यों को निर्धारित करें और उन्हें प्राप्त करने के लिए ठोस कदम उठाएं। चाहे वह आपकी करियर योजना हो या व्यक्तिगत विकास, सही दिशा में कदम उठाने से आपको सफलता प्राप्त होगी। आज का दिन आपके लिए एक सीखने का अनुभव और सकारात्मक परिवर्तन लाने का अवसर है। अपनी भावनाओं पर नियंत्रण रखें, निर्णय सोच समझ कर लें और अपने स्वास्थ्य का ध्यान रखें। जीवन में संतुलन बनाए रखना बेहद जरूरी है। आपके जीवन में जो भी चुनौतियां आएं, उन्हें सकारात्मक दृष्टिकोण से देखने की कोशिश करें। उम्मीद है यह दिन आपके लिए सफलता और खुशी लाएगा। अब भीतर की शक्ति को पहचानें और उसे सही दिशा में लगाएं। यही आपके लिए सबसे महत्वपूर्ण है।